Hello friends, आज मैं आपको 2007 की Rainbow Eyes ये एक Korean movie explain करने वाला हूँ ये एक thriller murder mystery है, इसके last में जो twist आता है वो भी बहुत खतरनाक है कभी भी आप इसे guess नहीं कर पाओगे ये movie आपको continuously surprise करती रहती है ये movie एक डिरिक्ट्ट्व के बारे में है जो बहुत सारे murders की investigation कर रहा है तो चलिए इस movie को explain करना start करते है movie start होती है और हमारा जो main character है उसका नाम है चोयून चोयून एक डिरिक्ट्ट्व है movie के start में वो अपने girlfriend के साथ है ये हमें दिखता है तभी उसे एक call आ जाता है एक murder हुआ है और crime scene पर उसे बुलाया जाता है चोयून के साथ वार एक लड़की काम करती है जिसका नाम होता है यून जू ये उसे बहुत पसंद करती है चोयून लेट आता है तो उसे बुछती है कि क्या तुम तुम तुमारे girlfriend के साथ थे चोयून इस पर जाता ध्यान नहीं देता जब चोयून अंदर जाता है तब हमें पता चलता है कि बहुत ही खतरनाग murder था यहाँ नाइब से बहुत बार वार किया गया था फॉरेंसिस की टीम वहाँ होती है और सब कुछ चान बिन रही होती है तब ही वहाँ उन्हें एक hair मिलता है यह hair देखकर सब कुछ खुश हो जाते है क्योंकि यह hair killer का हो सकता है और अगर यह match हो गया तो killer पकड़ा जाएगा इन्हें hair मिल चुका है तो जादा investigation अब यह नहीं करते जिसका murder हुआ था उसका नाम था Kang Kang होटेल सेगरा own करता है और उसकी एक girlfriend भी है जिसको हो हमेशा मिलता रहता है अब चोयून को Kang की girlfriend के पास भेजा जाता है जब murder हुआ तो वो कहा थी क्या कर रही थी यह सब चोयून उससे पुछता है चोयून सिर्फ इसके hair में interested होता है इन्हें murder scene पर hair मिल चुका है तो चोयून को सिर्फ इसका hair चाही होता है Crime scene पर उन्हें यह भी पता चलता है कि Kang बनने से पहले वो किसी के साथ intimate हुआ था जब और investigation होती है तब इन्हें पता चलता है कि जो hair इन्हें मिला है यह किसी आत्मी का था इससे वो conclusion करते है कि Kang गे था यह case और भी complicated हो जाता है अब police का शक जो मर चुका है उसका एक friend था इस पर चला जाता है चोयून उससे पुष्टाच करने के लिए जाता है और उससे पुष्टा है कि उस रात वो कहा था Kang का friend खेता है कि वो घर पर ही था पर हो Kang से मिलने के लिए गया था चोयून 100% sure होता है कि यही killer होगा चोयून फिर Kang के friend के मरजी के खिलाफ उसका hair ले ले लेता है इसके बाद हम देखते हैं कि चोयून और यून जी यह दोना gym में workout करे होते हैं इंजू के लिए एक अच्छा सा लड़का चोयून ने देखा होता है तो उसे date करने के लिए उसे बोल रहा होता है इंजू तो चोयून से ही प्यार करती है तो वो कहती है कि अगर मैं और pretty होती तो क्या तुम उसे प्यार करते है चोयून इस पर कुछ भी नहीं कहता और वहाँ से चला जाता है इसके बाद हमें चोयून उसकी girlfriend के साथ दिखाये गया है चोयून की girlfriend का नाम सुजीन होता है इन दोनों में जगड़ा हो गया होता है तो एक दूसरे से अच्छे से बात नहीं कर रहे होता है चोयून सुजीन से कहता है कि मुझे लगता है कि मैं तुमसे मिला हूँ पर इससे पहले कभी ना कभी हमारी मुलाकात हुई है वो इससे कभी भी recall नहीं कर पाता चोयून कहता है कि प्लीज मुझे माफ कर दो वो फैसे यूजीन के साथ रहना चाता है पर यूजिन कहती है कि जब तुमें मेरी जरूरत पढ़ दी है तभी तुम मुझसे अच्छे से बात करते हो एक रात तुम ड्रंग थे और किसी और का नाम ले रहे थे इसी वज़े से यूजिन अब उसे कुछ सम्मध नहीं रखना चाहती नेक्स दिन हमें दिखता है कि चोयून रस्ते से जा रहा होता है और उसे उसके स्कूल की फ्रेंड मिलती है इसकी फ्रेंड इसे पहचान नहीं पाती क्योंकि इसे भूलनी की बिमारी है इसके फ्रेंड का नाम हिसू होता है और हिसू को एक बेटी है चोयून फ्रेंड की बेटी से बात करना चाता है पर उसकी फ्रेंड उसे रोग लेती है इंजू फिर से क्राइम सीन पर जाकर सब इन्वेस्टिकेट करती है तो वहाँ उसे एक सिगरेट मिलती है इस सिगरेट पर बलड होता है जो एक वूमन का होता है सब चीजे यही बता रही होती है कि क्यांग गे नहीं है पुलिस स्टेशन में एक कंप्लेन आती है रेव फिक्टिंग को प्रोटेक्शन की ज़रूरत होती है इसलिए चोयून और इंजू ये दोनों जाकर उसे आप प्रोटेक्ट करने वाले हैं ये दोनों क्लॉजेट में छुप जाते हैं इंजू चोयून से कहती है मुझे लगा था कि तुम हर एक औरत को हेट करते हो इसी वज़े से तुम किसी से भी प्यार नहीं कर सकते लास्ट में तुम अकेले होंगे और मैं तुम्हें एकसिप्ट करूँगी चोयून केता है कि तुम्हें एक अच्छी लड़की हो इंजू को नीन आने लग जाती है तो चोयून के कंदे पर ही सो जाती है थोड़ी दिर में जिस लड़की को डर लग रहा था उसके घर में जबरदस्ती एक आदमी घुस आता है इस लड़की को जबरदस्ती करने के कोशिश करता है चोयून उठ जाता है और इस आदमी को बहुत मारता है इंजू को उसे कंट्रोल करना पड़ता है इसके बाद नेक्स दिन हम देखते हैं कि यूजिन ने अब चोयून को एकसेप्ट कर लिया है चोयून अपनी मदर से मिलवाने के लिए यूजिन को लेकर आया है चोयून की सब बचपन की फोटो जगरे यूजिन देख रही होती है एक फोटो में उसकी जो फ्रेंड थी ये है और उसका ब्रदर है इसके बारे में वो चोयून से पुछती है चोयून केता है कि मेरी फ्रेंड का ब्रदर मिसिंग है तो सुजिन पोचती है कि तुम तो पुलिस हो तुम क्यों से नहीं ढून रहे है चोयून केता है कि मैं शूर हूँ कि उसका ब्रदर सही सलामत होगा उसे कोई भी ढूनने की जरूरत नहीं है सुजीन मदर और चोयून के साथ डिनर करती है और रात में चली जाती है पुलिस कैंग के फ्रेंड पर नजर रग रहे थे उन्हें लग रहा था कि ये गे है एक जगा पर वो गया होता है जहां पर पुलिस आ जाते है और एक आदमी के साथ ही होता है तो इनका सस्पिशन अब और भी गाड़ा हो जाता है कैंग के फ्रेंड को इन्वेस्टिकेशन करने के लिए वो पुलिस टेशन लेकर आते है चोमून का पार्टनर सब गे लोग को हेट करता है इसी वज़य से कैंग के फ्रेंड को पहले बहुत मारता है उसे पुछता है कि तुम्हारा कैंग से क्या सम्मन था कैंग का फ्रेंड मना करता है वो कहता है कि हम दोनों का फ्रेंड कुछ भी सम्मन नहीं था यह कहता है कि हम दोनों एक दूसरे का अच्छे फ्रेंड थे एक दूसरे को काउंसिलन की ज़रूरत पड़ती थी प्रोटर द्षश और नहीं किया अब यह सब फ्रस्ट्रेडर हो जाते क्योंकि case बहुत goblet Risk नेक्स दिन कवर मिलती है कि टाउन का फ्रेंड कभी मर्डर हो चुका है टाउन का जिस तरह से मर्डर हो था एक नाइम से भुषद बहुत पार वोन किये गए थे उसी तरीके से ये भी murder हुआ है पुलिस अब सब कुछ चानने लग जाती है CCTV cameras वेगरा सब कुछ investigation करते हुए चोयों को याद आता है कि Kang के friend ने कहा था कि वो military में मिले थे तो military का इससे कुछ समंध हो सकता है तो इसे वज़े से उनके records हो निकालते हैं इन records में ने पता चलता है कि Kang जब army में था तब उसके दो friends थे Kang और उसके दो friend इन तीनों की बदली हो गई थी इन तीनों की वज़े से एक लड़के ने suicide attempt किया था इसी वज़े से इनकी बदली हो गई थी जिस लड़के ने suicide करने कोशिश की थी जोईन को उसका नाम पता चलता है और जोईन realize करता है कि उसकी friend का ही ये brother है उसकी friend से हो मिलने के लिए जाता है उसकी friend उसे पुछती है क्या तुमने उसे ढून लिया है जोईन कहता है कि मैं उससे कोई भी सम्मन नहीं रखना चाता था इसलिए उसने उसे ढूणने के कोशिश भी नहीं की है पर अब उसे पता चला है कि वो आर्मे में था और उसने suicide attempt करने के कोशिश की थी जो सब information चोईन को मिली है इससे वो disturb हो जाता है अपनी girlfriend के पास आता है और उससे शादी के लिए पुछता है ये भी इसके लिए हा कर देती है अब चोईन को लगता है कि उसके friend के brother नहीं ये सब murder किये होंगे इसके friend के brother का नाम यी सुक होता है अब इसका पुरा शक यी सुक पे ही है चोईन फिर से अपने friend से मिलने के लिए जाता है उसकी friend कहती है कि मेरे brother को मैंने तुम्हें ढूनने के लिए कहा था उस पर शक करने के लिए नहीं मैं समझ सकती हो कि तुम उससे मिलना नहीं चाहते थे पर अब वो murderer है ये तुम कैसे कह सकते हो क्या तुम्हें लगता है कि वो इतना cruel है चोईन कहता है कि हाँ मुझे लगता है कि वो कर सकता है चोईन को जब वो स्कूल में था उसका past याद आता है उसकी friend का brother यानि कि यूसुक उसका भी friend हुआ करता था यूसुक के था इसी वज़े से स्कूल में उसे बहुत मारा करते थे चोईन ने उसे protect करने कोशिश की थी पर सब लड़के चोईन को ही मारने लग गए थे इसके बाद चोईन ने यूसुक से आकर कहा कि वो उसका friend नहीं रहेगा नेक्स डे पूली स्टेशन में सुजीन चोईन को लेने के लिए आती है यह दोन डेट पर जाने वाले होते है यहाँ पर इंजू सुजीन के पास ही बेटी हुई हुती है इसे बहुत बुरा लगता है इसे फिर याद आता है कि सुजीन और चोईन केसे मिले थे अक्चल में चोईन और इंजू एक आदमी को पकड़ रहे थे पकड़ते पकड़ते इंजू टेन में चड़ compartment और चोयू पहरी रहे गया इसे प्लाटफॉर्म पर चोयून और सुजीन मिले थे इसे बहुत ही पच्टा होता है अगर वो उस दिन ट्रेन पर नहीं चड़ती तो शायद चोयून उसका बॉइफ्रेंड होता चोयून आज सुजीन के साथ वेडिंग ड्रेस बाय करने के लिए आता है ये दोनों ड्रेस ही बाय कर रहे होते तब ही चोयून को रियलाइज होता है कि येसुक का और एक फ्रेंड था जिससे उसे बात करने चाहिए ये शॉपिंग छोड़कर फिर वो येसुक के फ्रेंड के पास आ जाता है येसुक को बहुत तकलिफ देता था ये तिनों मिलकर येसुक का रेप करते थे एक दिन ये उसेहन नहीं कर पाया इसी वज़े से अपने आपको इसने गोली मारने एक कोशिश की थी ये सब सुनकर चोयून को अब बहुत ही बुरा लगता है सब पुलीज जब इस केस पर डिसकेशन करते है तो वो रियलाइस करते है कि ये सुक ही सब लोग का बदला ले सकता है यहाँ पर कैंग और उसका फ्रेंड मर चुका है तो उसका और एक फ्रेंड था जो अब नेक्स्ट मरने वाला हो सकता है चोयुन अपने ही इन्वेस्टिकेशन कर रहा था तो कैंग का फ्रेंड जो अब मर सकता है उसके पास चोयुन आ जाता है चोयुन फिर कैंग के फ्रेंड से ये सुक के बारे में बुछता है तो कहता है कि वो बहुत ही ब्यूटिफुल था ये यूसुक को बहुत ही अब्जेक्टिफाई करता है चोयून केता है कि तुम्हें सावधान रहना चाहिए पर कैंग के फ्रेंड के पास अब बहुत सारे बोडी गार्ड है जो इसे प्रोटेक्ट कर सकते है कैंग का फ्रेंड बहुत ही घटी आदमी होता है और यूसुक के बारे में बहुत ही गलत गलत चीज़े बोलने लग जाता है चोयून को गैंग के फ्रेंड पर बहुत ही घुसा आता है उसे वो मारने लग जाता है पर उसके बोडी गार्ड चोयून को रोक लिते है चोयून ने बहुत सारी चीज़े फिगर आउट कर लिये और वो डिस्टरब है यह सब इंजो को पता चल जाता है इंजो उसे कहती है तुमारे मन में जो सब है वो तुम मुझे बता दो अगर तुम ऐसे करोगे तो तुम ट्रबल में आ सकते हो चोयून सुनता नहीं और वहाँ से चला जाता है चोयून डायरेक्टले अपनी गल्फरेंड के पास आता है उसे कहता है कि चोलो कही बहार चलते है वो इस सीटी से दूर जाना चाता है सुजीन रेडी होकर बहार निकलती है तभी चोयून को फिर से कॉल आ जाता है कैंके दूसरे फ्रेंड का भी मर्डर हो चुका है जब एक क्राइम सीन इन्वेस्टिगेट करते है तभी इने पता चलता है कि जिस तरह से प्रिवियस मर्डर थे उस तरह का ये मर्डर नहीं है ये मर्डर कुछ अलग तरीके से किया गया है पुलिस को जो हैर कैंके मर्डर सीन से मिला था उसकी और भी टेस्टिंग होती है इस टेस्टिंग में उन्हें पता चलता है कि हैर एक ट्रांस जेंडर का है यानि कि मर्डर पहले आदमी था और उसके बाद उसने अपना gender change कर लिया है इनका शक फिर से क्यांग की girlfriend पर ही जाता है उसने gender change किया हो सकता है इसलिए उसी investigation करने के लिए police station पर लेकर आते है इन जो फिर से crime scene पर जाती है और सम investigation करने लग जाती है यहाँ पर बहुत सरे law की books होते है पर क्यांग को कभी भी law में interest नहीं था वो restaurant own करता है और law से उसका दूर दूर तक कोई भी सम्मन नहीं है एक book को हाथ लगाती है जिससे एक secret door खुल जाता है यह secret passage है जो restaurant तक जाता है इस passage से वो restaurant के kitchen में पहुच जाती है यहाँ पर एक shape है जो चाहू के साथ सही से खेल सकता है murder पर जो वार किये गए थे यह बहुत बार किये गए है और यह chef का काम हो सकता है इसका शग इंजू को जाता है यह इस shape से बात करती है और कहती है कि तुम बहुत ही अच्छा चाहू चला लेती हो यह chef डर कर भागने लग जाता है इन जो इसे पकड लेती है और police station में investigation करने के लिए लेकर आती है अब police, kanky girlfriend और यह chef इन दोनों से investigate करने लग जाते है इस chef के DNA sample उस crime scene से match कर जाते है यह chef कहता है कि वहाँ में food delivery करने गया था इसलिए यह सब हुआ है उसने murder नहीं किया है यह वो police को खेता है kanky girlfriend के भी record निकाले जाते है और वो transgender नहीं होती इस investigation में चोयून सामिल नहीं है चोयून अपना past याद करते हुआ में दिखता है हमें पता है कि ईसुख चोयून का friend था पर यह friend से और भी जादा थे चोयून ने इसुख का बचाने की कोशिश की थी और उसके बाद उसने उसे kiss किया था society के डर से चोयून अपने आपको accept नहीं कर पाया और फिर इसुख को भी hate करने लग गया इसी वज़े से उसने इसुख को कभी protect नहीं किया चोयून फिर police station में आकर CCTV cameras के footage चेक करने लग जाता है यहाँ पर इसे कुछ मिल गया है जिससे killer कोन है इसे पदा जल जाता है यहाँ से वो बाहर निकल रहाता है तो इन जो उसे रोक लेती है उसे कहती है यह मुझे ऐसा क्यों लग रहा है यहाँ फिर से कभी भी नहीं देखूंगी चोयून अपने girlfriend के पास आ चुका है इसुक ने surgery करवाई थी और वो औरत में convert हो कया था यह औरत चोयून की girlfriend Sujin ही है चोयून सुचिन के पास आकर उसे पुछता है कि तुमने यह सब क्यों किया है Sujin कहती है कि तुम मुझे कभी भी accept नहीं कर सकते थे तुम society से ही डर रहे थे इसी वज़े से मैंने इस सब किया चोयून कहता है कि तुमने उन लोग को क्यों मारा Sujin admit नहीं कर रहे है कि उसने इस सब लोग के murder किया है चोयून डिस्टरब हो जाता है और सब चीज़े फिखने लग जाता है Sujin फिर चोयून को शांद करने के लिए कि लिए कि हाँ मैंने ही उने मारा था चोयून को समझ मेंने आता कि अब उसे क्या करना चाहिए वो Sujin को कहता है कि जल्दी से यहाँ से चली जाओ यही एक चीज़ है जो मैं तुमारी लिए कर सकता हूँ चाते जाते सुजिन कहती है कि मैंने जो सब किया तुम से प्यार करती थी इसी वज़े से किया है यह बाहर निकल कर रस्ते पर आ जाती है कि सूसाइड करने वाली होती है तब ही चोयून उसे रोक लेता है चोयून अब सुजिन को लेकर सिटी से बाहर निकल कर यहाँ से बहुत ही दूर जाना चाता है यह दोनों निकल पड़ते है यहाँ पर पैरलल में पुलिस भी इन्विस्टिकेशन कर रहे थे CCTV कैमेरेस से इन्हें पता चल चुका है कि सूजिन मर्डर से इन पर आई थी जो लास्ट मर्डर यान कि कैंग के दूसरे फ्रेंड का मर्डर हुआ था वो मर्डर ज़रा अलग था इस मर्डर सेन पर इन्जू पहले पोची थी यहाँ पर उसने चोयून का लाइटर देखा था यह लाइटर देखकर हो समझ गई थी यह चोयून ने ही मर्डर किया है चोयून भी इसी वज़े से डिस्टरब था कैंग का फ्रेंड इस सुक के लिए बहुती डिस्रेस्पेक्ट फूल था तो कैंग को बहुती गुसा आ कहा था उसे लग रहा था यह उसे मार ढाना चाहिए रात में हो गया और कैंग के फ्रेंड को मार कर आ गया इंजु को चोयून का लाइटर मडर सिन पर मिल गया था उसने वो लाइटर अपने जेब में रख लिया था चोयून अलग बेहव क्यों कर रहा है यह उसे पता था इसलिए उसने कहा था कि मुझे लग रहा है कि अगर तुम यहाँ से जाओगे तो मैं कभी भी तुमें नहीं देखूंगी ऐसा मुझे लग रहा है चोयून और सुजिन को पुलिस पॉट कर लेते हैं और उनका पीछा करने लग जाते हैं चोयून और सुजिन तोनों भागते भागते एक ब्रीच तक आ जाते हैं प्रीज के सामने कुछ भी रास्ता नहीं रुखता, अभी अरेस्ट हो जाएंगे और चोयून को ये अच्छा नहीं लगता, सुजिन भी पकड़ा नहीं जाना चाती, चोयून फिर गाड़ी को तेज चला कर इस बीज से नीचे गिरा कर खुद कुशी कर लेता है, सुजिन और क्रेडिट्स रोलते और फिर हमारा ट्विस्ट आता है, कैंकी गर्फरेंड को पुलीस छोड़ देते, क्योंकि उन्हें लगता है कि सुजिन ही रियल मर्डरर थी, कैंकी गर्फरेंड पार्किंग लॉट से चल रही है और उसके पीछे शेफ होता है, ये जो शेफ है कि कैंक लुट मर्डर रह सेफ था अगर हम फिरसे एनलाईज करें तो शेफ कैंक की गर्फरेंड को पैयर करता था, इसे वजएसे कंक को उसने मार डाला, कैंक के फ्रेंड के भी कैंक की गr ifrind के साथ संबंढ थे, इस लिए जेलेसी में इस शेफ ने उसे भी मार डाला, लास्ट थर्ड मर्डर हमने देखा है वो कैंग के दूसरे फ्रेंड का था यह हमें पता है यह चोयून ने गुस्षे में यह किया था पिछले कुछ सिंस में हमने देखा है कि सुजिन मानने रही थी कि उसने मर्डर किया है पर चोजन बहुत दिस्टब हो गया था तो उसे शान करने के लिए उसने एडमिट कर लिया था कि उसने ये मर्डर किये है सुजिन के हैर मर्डर सिन पर थे क्योंकि वो कैंग से मिलने के लिए गई थी बहुत सालों बाद उसने क्यांग को देखा तो उसे लगा था कि क्यांग उसे अपोलरजाइज करना चाहता है क्यांग उसे अपने रूम पर लेकर गया और फिर से उसका रेप उसने किया था इसी वज़े से सुजिन के हेल्स मडर सीन पर थे इसी अजीब से ट्विस्टेड एंडिंग के साथ ये मूवी एंड हो जाती है अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर देजेगा बहुत सारी इसी मूवी इस लेकर आते रहता हो तो प्लीज चानल को सब्सक्राइब कर दीजी और बेल नोटिवेशन आइकन दबाने मत भूले है हम वेसे मिलेंगे और एक नहीं मूवी के साथ तब तक के लिए थैंक्यू और अब आपने आपका खैल रखिये